Hello friends, welcome back to my channel sweet corn. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी टेस्टी मैंगो बर्फ़ी के रेसिपी, जो बहुत आसानी से बहुत कम इंग्रेडिएंट से आप बना सकते हो, बहुत जल्दी बन जाते हैं। इतना टेस्टी होते हैं कि आपको क्या बताऊँ। आप घर पे ज़रूर एक बार इसको ट्राई कीजिए और इसको जानने के लिए तो आपको पूरी रेसिपी को चेक करना होगा। अगर आप मेरे चैनल का नया दोस्त हो ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से। तो चलिए शुरू करते हैं मैंगो बर्फ़ी। पहले मैं दो मैंगो का पल्प निकालूंगी और उसको मैं मिक्सर ग्राइंडर पे डाल दूंगी और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लूँगी। फिर मैं उसको एक कटोरे के ऊपर एक छलनी रख दूंगी और उस पर डाल दूंगी और उसको ऐसे कर लूँगी क्योंकि मुझे एक स्मूथ सा पेस्ट चाहिए। देखिए मैंगो का स्मूथ सा पेस्ट मैंने रेडी कर लिया। अब मैं इस पर डाल दूँगी आधे कप कॉर्नफ्लावर, फिर उसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी। आधे कप कॉर्नफ्लावर डालने के बाद मैं उस पर पहले डालूँगी आधे कप पानी। कॉर्नफ्लावर, पानी और मैंगो पल्प को अच्छी तरह से मिक्सअप करना बहुत ही ज़रूरी है। मैं थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ, अगर मुझे ज़रूरत पड़े तो मैं और थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। मुझे लगता है ये जो बैटर मैंने रेडी कर रही हूँ ये थोड़ा सा पतला करना है, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी और इसको बना लूँगी। बहुत अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना। ये जो मैंगो बर्फ़ी मैं बना रही हूँ ना, बहुत आसान है इसको बनाना, बहुत कम इंग्रेडिएंट से ये बनता है और खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। आप एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए मैंगो बर्फ़ी का बैटर एकदम रेडी हो गया। अब मैं कढ़ाई पे आधे कप चीनी डालूंगी और उस पे डाल दूंगी आधे कप पानी। फिर उसको हाई फ्लेम में मैं बॉयल कर लूँगी जब तक चीनी अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। थोड़ी देर बाद देखिए चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो गया। मैं यह चेक कर रही हूँ कि कितना चिपचिपा हो गया। इतना ज़्यादा नहीं हुआ है, मुझे और स्टिकी चाहिए, पर ये जो एक तर जैसा है ऐसा नहीं चाहिए, मतलब ज़्यादा स्टिकी नहीं चाहिए, थोड़ा सा और स्टिकी हो जाए। फिर मैं फ्लेम को मीडियम टू लो बना कर लूँगी। और एक मिनट बाद मैं चेक कर रही हूँ कि ये, ये थोड़ा सा स्टिकी हो गया। अब मैं फ्लेम को मीडियम टू लो कर दूँगी। अब एकदम लो फ्लेम में मैं वो जो बैटर बना के रखे थे ना वो डाल लूँगी। ये इस बात पर आपको ध्यान पे रखना होगा कि ये डालने से पहले आपको इस बैटर को एक चम्मच से एक बार हिला देना चाहिए, नहीं तो ये जो कॉर्नफ्लावर है ये तले में अटक जाता है। ये डालने के बाद आपको कंटिन्यू स्पैचुला चलाना है, ये बहुत ही ज़रूरी है, तब जाके आपका ये जो बर्फ़ी है एकदम स्मूथ सा एक डो जैसा बनेगा, मतलब एक स्मूथ बनेगा, नहीं तो लम्स क्रिएट हो जाएगा। एकदम लो फ्लेम में आपको इसको चलाना चाहिए, हाथों में थोड़ा सा टाइम लेके आपको इसको करना होगा, पर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा सेवन टू टेन मिनट्स लगता है, पर स्पैचुला को कंटिन्यू चलाना बहुत ही ज़रूरी है। और एक बात ज़रूरी है कि इसको लो फ्लेम में रखिए। देखिए थोड़ी देर बाद ये थोड़ा सा ठीक होना शुरू हो गया और स्पैचुला को मैं कंटिन्यू चला रही हूँ।
ताकि ये स्मूथ सा रहे। थोड़ी देर बाद अब देखिए इसका कलर जो है ये भी चेंज हो जाएगा और बहुत बढ़िया सा एक कलर आएगा। देखिए देखिए इसका कुछ ट्रांसपेरेंट लुक आ रहा है ना, एकदम मैंगो जेली जैसा बन रहा है। इसी टाइम पे मैं डाल रही हूँ दो से तीन बूंद मैंगो एसेंस। इससे क्या होगा, इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छे आते हैं। अगर आपके पास मैंगो एसेंस नहीं है तो कोई बात नहीं, ऐसे ही मैंगो का फ्लेवर आएगा। मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ ताकि और कुछ ज़्यादा फ्लेवर आ जाए। ये मैंगो एसेंस मार्केट में अवेलेबल है, आप चाहो तो डाल सकते हो। फिर उसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर रही हूँ एकदम लो फ्लेम में। मैं बार बार आपको बोल रही हूँ कि लो फ्लेम में थोड़ा सा पेशेंस लेके इसको बनाना। इसी टाइम पे मैं डाल रही हूँ एक पिंच सॉल्ट। इससे क्या होगा, ये जो चीनी है इसके साथ बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन आएगा, तो इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पसंद ना आए तो आप ये सॉल्ट को स्किप कर सकते हो। अब मैं फिर से स्पैचुला को चला रही हूँ, देखिए, और इसका जो कलर है बहुत बढ़िया आया है, एकदम ट्रांसपेरेंट एक लुक आया है। पर इसको और थोड़ा सा मैं थिक बनाऊँगी। इसी टाइम पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा, मतलब डेढ़ चम्मच घी। आप ऑयल डाल के इसको मत बनाना, घी डाल के अगर आप बनाओगे तो इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छे आते हैं। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और घी डालने के बाद देखिए इसका जो कलर है और भी अच्छा आया है, एक चिकना चिकना सा एक टेक्सचर आया है। बहुत टेस्टी होते हैं ये खाने में और देखने में तो बहुत अच्छा होते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये कब मैं फ्लेम बंद करूँगी, मतलब कढ़ाई से निकालूँगी। वो क्या होगा, मैं थोड़ा सा लेके एक थाली में डाल रही हूँ और उसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए मैं इंतज़ार करूँगी। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए ना, तब आप देखिए ये थाली से आसानी से बाहर निकल आ रहा है और हाथ में भी चिपक रहा नहीं, तो इसका मतलब है अच्छी तरह से हो गया। अब मैं फ्लेम को बंद कर रही हूँ। अब मैं स्क्वायर शेप का एक टिफिन बॉक्स ले लिया और उस पर थोड़ा सा ऑयल में ब्रश कर लूँगी। अगर आपके पास कोई स्टील का टिफिन बॉक्स हो तो आप उस पर भी डाल सकते हो। और फिर मैं इसको अच्छी तरह से सेट कर लूँगी। और क्या है ना, इसको फ्रिज पे रखने का कोई ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर पे आप रखो तो ये एक से डेढ़ घंटा बाद आसानी से बहुत अच्छी तरह से जम जाता है और खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। एक घंटा बाद देखिए ये आसानी से एकदम जम गया, बहुत अच्छी तरह से ये जम गया। अब मैं इसको ऐसे पलट दूंगी तो बहुत आसानी से ये बॉक्स से बाहर आ गया। देखिए बन गया ना मैंगो बर्फ़ी। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डालूंगी। आप अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट्स डाल के इसको डेकोरेट कर सकते हो। अब मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। देखते ही आपको खाने का मन कर रहा है ना, तो देर किस बात की, अब जल्दी बनाइए और आपका एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट दिन मुलाकात होंगे और नए एक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।